टीफी सर्विस का बिजनस एक ऐसा बिजनस है जुसे घर की महिलाएं सुचारू रूप से चला सकती है ये विपार आप बेहत कम इन्वेस्टमेंट में शुरू करें और फिर धीरे धीरे आगे बढ़ाएं इतना ही नहीं इसे साइट बिजनस के तौर पर भी शुरू किया जा सकता है अगर आप इस बिजनस में क्वालिटी और क्वांटिटी पर विशेश ध्यान दें तो कुछी दिनों में आप बेहत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकती है बिजनस शुरू करने से पहले परयापतर रिसर्च जरूरी बिजनस शुरू करने से पहले किसी और सर्विस सेंटर में ग्राहक बनकर जुड़े और महत्पून जानकारियां जुटाएं जैसे रोटी कितनी देनी है, कितनी सबजी देनी होगी, हफते में किस-किस दिन वेच नॉन वेच मिलेगा, क्या किसी दिन छुट्टी होगी या नहीं, प्रतिव्यक्ति लागत कितनी आएगी, प्रतिव्यक्ति कितने का टीफिन प्राइस होगा, कितना मुनाफ़ा होगा आद शौप एक्ट लाइसेंस अगर आप कोई पर्टिकुलर शौप को लेकर इस बिजनस को खुल रहे हैं तो इसका लाइसेंस होना ज़रूरी है FSS AI जब भी कोई फूट का बिजनस शुरू करते हैं तो इस लाइसेंस के अवशक्ता होती है यह आपको खाने की क्वालिटी चेक करने के बाद उसे प्रमानिकता प्रदान करता है Trade license व्यपार अधिकार पत्र शहर म्यूंसिपल कॉर्परेशन द्वारा पाय जाने वाले एक लाइसेंस है किसी व्यपार को शुरू करने के लिए इस लाइसेंस का होना अनिवार है Fire NOC अगर आप अपने व्यपार में किसी ऐसी चीज का उप्योग करते हैं जिसमें आग का प्रयोग होता है तो आपको Fire Department से No Objection Certificate लेना है Society NOC अगर आप किसी सुसाइटी में रहकर बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो सुसाइटी से Permission लेनी पड़ेगी अगर सुसाइटी ने No Objection Certificate प्रोवाइड कर दिया तो आप बिजनस शुरू कर सकते हैं कोई भी वपार शुरू करने से पहले तैयारी करनी पड़ती है इसके लिए आपको जरूरी चीरों की विवस्ता करनी होगी खाना बनाने का बरतन, टिफन, अलुमूनियूम फॉयल बॉक्स, खाना बनाने के लिए आवश्चिक सामगरी का प्रबंद आधी बिजनस और ग्राकों को बढ़ाने के लिए क्या करें? ग्राकों से फीडबैक लें हर महीने अपने ग्राकों से फीडबैक लें और उन फीडबैक को एपलाई करें अपने मैन्यू में एक्ट्रा खाने की चीज़ें जब भी टीफिन भेजें तो कुछ ना कुछ एक्स्टर जरूर एड़ करें जैसे कि मिठाई या हलवा आदी आधुनिक टीफिन का प्रयोग करें आप साधारन टीफिन की जगा स्टालिश टीफिन का इस्तेमाल कर सकते हैं ये एक नया लुग देगा अपने मैन्यू में बदलाव करते रहें जिससे मैन्यू अकरशित लगे हर महीने अपने मैन्यू में कुछ न कुछ चेंज करते रहें जिससे ग्रहकों को नयापन लगता रहे visiting card, visiting card आप अपने जानने वालों को दें जिससे लोग आपसे संपर्क कर सकें pamphlets, pamphlet hostel, office, school, colleges और सड़क किनारे लगाएं जिससे लोग आपके business के बारे में जान सकें इससे आपको ग्रहक मिलने में आसानी होगी होडिंग, जब आपका business अच्छा चल पड़े और अच्छी कासी कमाई होने लगे तो आप जगा जगा होडिंग लगवा सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग, आप अपने इलाके को टागेट करके डिजिटल मार्केटिंग भी करवा सकते हैं घर से ही टीफिन सर्विश शिरू करने के लिए 5,000 से 10,000 तक का investment करना होगा यदि आप shop लेकर business शिरू करते हैं तो दुकान का किराय मिलाकर 10,000 से 20,000 तक का आप शिरू कर सकते हैं कितने लोगों की आवशकता पड़ेगी? अगर आप घर पर ही बिजनस शिरू कर रहे हैं तो आपको शिरूआत में help करने के लिए एक दो लोगों की जरूरत पड़ेगी जैसे cook और delivery boy जैसे जैसे आपका business बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपको hiring process तेज करना होगा बिजनस शिरू करने से पहले किनकिन बातों का ध्यान रखें जैसे आपका business दिन दोगनी राच चुगनी तरक्की करें location का ध्यान दे, खाने की quality और quantity अच्छी होने चाहिए अपने competitors को follow करें कि वो क्या बदलाव कर रहे हैं साफ सफाई का ध्यान रखें तो दोस्तों इस तरह से आप टीफिन सर्विस का business शिरू कर सकते हैं वो भी बेहत कम investment के साथ